Now we will see with reference to the education of children, what are the legislative provisions addressing child sexual abuse in Pakistan? जब हम ये कह रहे थे कि हमारे बच्चे, तमाम बच्चों को एजुकेशन का हक हासिल है और ये कि उनको स्कूल में एक अच्छा एनवायरनमेंट मिले, तो फिर इसके ऊपर हमें ये पॉलिसीज़ भी बनाना थी कि बच्चों को हर तरह की एब्यूज़ से भी बचाया जाए। अब सिर्फ ऐसा नहीं है कि वो नेगलेक्ट का शिकार होते हैं, बल्कि सेक्सुअल अब्यूज़ का भी शिकार होते हैं। और ये बड़ी हैरत की बात है कि वो तालीमी इदारों में भी सेक्सुअल अब्यूज़ का शिकार हो सकते हैं। So Criminal Law Act 2016 introduced some sections. Section 375 defines rape. Section 376 provides punishment for the rape. इससे पहले इस तरह की प्रोविजंस आईन में नहीं थी कि अगर किसी बच्चे के साथ जिनसी ज़्यादती की जाए तो फिर उसके लिए उसको ज़्यादती करने वाले को किस तरह से सज़ा दी जाएगी। और तो और उसको डिफाइन भी नहीं किया गया था, क्योंकि अच्छे मुआशरों का ये वतीरा नहीं है कि वो अपने बच्चों को इस तरह का नुकसान पहुंचाएं। तो लेकिन चूंकि हालात ख़राब हो रहे थे पूरी दुनिया के अंदर और सोशल मीडिया की वजह से बहुत सी ऐसी चीज़ें मुआशरे के अंदर सरेआम हो गई कि बहुत से बच्चों का नुकसान हुआ, उनको जिनसी तौर पर ज़्यादती का निशाना बनाया गया, और ना सिर्फ आम गलियों मोहल्लों में बल्कि स्कूलों के अंदर भी। तो फिर आईन के अंदर ये शिक शामिल करनी पड़ गई कि ऐसे कवानीन बनाए जाएं जिसकी वजह से लोगों को कुछ थ्रेट हो, कुछ धमकी पता चले कि अगर वो ऐसे जुर्म के सज़ावार होंगे तो उनको सज़ा मिलेगी। So section 377 defines unnatural offence, किसी भी तरह का बच्चे को कोई नुकसान पहुंचाया जाए। Section 292A relates to the exposure to seduction and section 292B defines child pornography, sorry pornography, and section 292C provides punishment for child pornography. अब देखिए बहुत से जराइम जो है उनकी नौइयत भी पहले से तब्दील हो गई है। बच्चों को हर तरह के जराइम का शिकार किया जाता है, ना सिर्फ ये कि उनको उनके साथ सेक्सुअल अब्यूज़ होता है, बल्कि आज के ज़माने में लोग उसको वीडियोस के थ्रू पूरी दुनिया में वायरल करते हैं। तो वो जो सिलसिला है उसको बंद करने के लिए हर मुआशरे में नए वक्त के आने के साथ साथ मुख्तलिफ़ तरह की जहाँ तब्दीलियाँ आती हैं, जहाँ अच्छाइयाँ जन्म लेती हैं, वहाँ पे बुराइयों के ख़तरात भी बढ़ जाते हैं। और उसके लिए बहुत बेहतर है कि पहले से ऐसे इकदामात कर लिए जाएँ ताकि उनकी रोकथाम हो सके। सो, ऐसा हमारे कानून जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में बनाए गए, जैसे section 328A relates to cruelty to a child. बच्चे से किसी तरह का भी जुल्म किया जाए, किसी तरह की भी हरासमेंट हो, ज़रूरी नहीं कि वो सेक्सुअल ही हो, उसको थप्पड़ मारा जाए, उसको परेशान किया जाए, उसकी जिल्लत की जाए, वो सारी चीज़ें इसमें शामिल हैं। Then section 369A relates to trafficking of human beings.
छोटे बच्चे तो इस बात को भी वल्नरेबल हैं कि उनको एक दफ़ा दूसरी जगह मुंतकिल किया जाए गैर कानूनी तौर पर। कई कई दफ़ा बाहर के मुल्कों में उनको मुंतकिल किया जाता है गैर कानूनी तौर पर। Section 377A defines sexual abuse कि होती क्या है, क्या हो सकता है अगर बच्चे को क्या नुकसान पहुंचाया जाए जिसको हम सेक्सुअल अब्यूज़ कह सकें। तो section 377B defines punishment for sexual abuse. अब अगर सेक्सुअल अब्यूज़ को जैसा कि डिफाइन किया गया उसके मुताबिक अगर उसको नुकसान पहुंचाया जाता है तो फिर उसकी सज़ा है। The progress of Pakistan to comply with the formal requirements of UNCRC is slow and in respect to legislation relating to sexual abuse is even slower. तो अब ऐसा है कि चूंकि पाकिस्तान के अंदर बहुत से हमारे ऐसे केसेस जो सेक्सुअल अब्यूज़ के हैं, ख्वाह वो तालीमी इदारों के अंदर ही क्यों ना हो, रिपोर्ट नहीं होते। हमारी जो साहिल एक एनजीओ है, उन्होंने सर्वे किया तो पता ये चला कि 90 परसेंट ऐसे केसेस हैं जो रिपोर्ट नहीं होते, सिर्फ 10 परसेंट ऐसे होते हैं। तो हमारे मुल्क के अंदर ऐसे कुछ केसेस जो हैं जो बड़े एक्सट्रीमली, जहाँ तक बच्चों की मौत वाक़ हो गई, वहाँ जाके उनको सिर्फ रजिस्टर करवाया गया या उनको रिपोर्ट किया गया। तो ऐसे बहुत से केसेस जिनकी रोकथाम के लिए हुकूमत अपना किरदार अदा कर सकती है, इदारे अपना किरदार अदा कर सकते हैं, उन पे तवज्जो देना ज़रूरी भी था और उनके लिए कवानीन बनाने भी ज़रूरी थे ताकि जो जराइम करने वाले हैं उनको पता हो कि कल को उनको क्या सज़ा उससे मिल सकती है। सो ये वो आप वो शिकें जो हमने आपको बताई, ये सब इस बात की वजाहत करती हैं कि बच्चों को किसी भी किस्म का जिनसी नुकसान पहुंचाया जाए तो बाकायदा कानून के अंदर शिक मौजूद है कि उनको उन जराइम की सज़ा दी जाए।